हाय फ्रेंड्स, मैं आज यहाँ पे बात करने जा रही हूँ angel numbers के बारे में। ओके, angel numbers जो दिख रहे हैं आप लोगों को और आप लोग ओवर एक्साइटेड हो जा रहे हो angel numbers को देख करके। कुछ लोग तो ये भी लिखने लग गए हैं कि मैम हमारी ना मैनिफेस्टेशन पूरी नहीं हुई, इतने सारे angel numbers दिखे तभी भी। तो ये angel numbers दिखने का क्या मतलब होता है कि आपकी मैनिफेस्टेशन बस कल पूरी होने वाली है, ऐसा कुछ होता है क्या? ऐसा कुछ भी नहीं होता। आप लोग angel numbers को मिस इंटरप्रेट मत कीजिए। ओके, I don't know कहाँ पे आप लोग देखते हो angel numbers के बारे में कि बस अभी हमने देखा angel number और कल परसों में आपकी विशेष आपको मिलने वाली है। angel numbers जो हमें universe के थ्रू एक साइन है universe का हमसे कम्युनिकेट करने का, angels का हमसे कम्युनिकेट करने का, हर साइन हर number कुछ ना कुछ जिस वक्त आपको दिख रहा है वो कुछ आपसे कहना चाह रहे हैं। आप उनकी उस लैंग्वेज को, उस इंडिकेशन को समझने की कोशिश कीजिए और वो समझना आपको ही है। सी ऑलवेज एक ही मतलब को हर जगह आप लोग नहीं लगा सकते हो। ओके, आपको खुद समझ आएगा। कैसे समझ आएगा? जब आप कुछ कर रहे हो, आपको ट्रिपल वन दिख रहा है, ट्रिपल टू दिख रहा है, ट्रिपल थ्री थ्री दिख रहा है, बटरफ्लाइज दिख रहे हैं, रेनबोज दिख रहे हैं, तो आप लोग ओवर एक्साइटेड हो जाते हो, ओके हाँ आप तो होने वाला है। आप लोगों को जब ये दिख रहा है प्लीज समझिए कि वो चीजें आपको ये इंडिकेट कर रही है, मे बी आप या तो ट्रैक से हटके कुछ नेगेटिव थॉट्स में चले गए हो तो आपको फटाफट ये numbers दिखने लग जाएंगे। ठीक है, सबसे पहला पॉइंट। तो आपको वहां पे सबसे पहले अपने आप को करेक्ट करना है कि कहीं आपने कुछ नेगेटिव थॉट तो नहीं, अपने थॉट्स को चेक करना शुरू करो। जैसे ही ये numbers दिखते हैं अपने आप को चेक करना शुरू करो, कुछ नेगेटिव थॉट हो गया है आपका, या फिर कहीं डेडिकेशन कम है, आपने कुछ टेक्निक्स अप्लाई करने में आप एक दो दिन छोड़ रहे हो, गैप कर रहे हो, तब भी, भी आपको ये दिखने लगेंगे। ये, ये आपको ये इंडिकेट करते हैं कि नाउ आप लोग अपने चीज़ों से, ट्रैक से थोड़ा सा मूव ऑन हो रहे हो, तो प्लीज़ करेक्ट योरसेल्फ। वो आपको खुद पता चलेगा। You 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 don't need to go and ask someone else कि ये numbers दिख रहे हैं अब हम इसको क्या समझें। कुछ भी नेगेटिव थॉट आ रहा है, कुछ और आ रहा है, आपको ये numbers दिख रहे हैं, करेक्ट करो अपने थॉट्स को फटाफट से। ओके, थर्ड थिंग is कि अगर आपको ये numbers दिख रहे हैं तो ये ये भी इंडिकेट करते हैं कि yes you are on right path. ठीक है, एक तो होता है कि आपको खुद पता चलेगा कि हाँ हम नेगेटिव पे जा रहे हैं, तो वो ये भी बता रहे हैं कि आप ट्रैक से हट रहे हो। सेकेंड है कि जब आप कंफ्यूज हो रहे हो, आपको लग रहा है कि पता नहीं क्या हो रहा है लाइफ में, ठीक चल रहा है कि नहीं, मैं टेक्निक्स, और आपको तब दिखने लग गया, तब उस उस वक्त ये numbers ये इंडिकेट कर रहे हैं कि yes you are on right path, आप बिल्कुल सही जा रहे हो, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। और आप जो टेक्निक्स कर रहे हो, जो मेहनत आप कर रहे हो, जो कर्मा आप कर रहे हो, काम आप कर रहे हो, वो करते रहो आप। ठीक है, ये उसके लिए भी है। ओके, ये सारे numbers.
तो numbers का हर situation में एक डिफरेंट मीनिंग है, आप सारे situation में एक ही मीनिंग मत लगा के बैठ जाइए। इस वजह से क्या हो रहा है कि आप लोग इन numbers को मिस इंटरप्रेट कर रहे हो, और प्लस ये numbers जब आपको दिख रहे हैं आप अपने थॉट्स को करेक्ट ही नहीं कर रहे हो, जहां पे बहुत ज़रूरत है आपको अपने थॉट्स को करेक्ट करने की, राइट right? बहुत टाइम पे आप लोग रोने लग जा रहे हो, सैड हो जा रहे हो, फिर भी लिखते हो कि मैम फिर भी numbers दिख रहे हैं, तो वो समझो उस टाइम पे आपको ये numbers दिखने का मतलब क्या है। वो यही बता रहे हैं कि आप अपने थॉट्स को करेक्ट करो and be on the right track again, and you are on the right track, बस अपने थॉट्स को करेक्ट करो। समझ में आ रहा है आपको? ये चीजें हैं angel numbers या बटरफ्लाईज या कुछ भी दिखने का। And most important thing is कि जब angel numbers दिखते हैं तो इसका मतलब है कि आपने अगर कोई अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है और उसको हमें लेने में कई दफ़ा दिक्कत होती है, हम सोचते हैं, कंफ्यूजन में रहते हैं कि मैं ये करूं कि नहीं करूं, मैं उस रास्ते पे जाऊं कि नहीं जाऊं, पता नहीं कुछ नुकसान तो नहीं हो जाएगा। नहीं, अगर आपको angel numbers दिख रहे हैं इसका मतलब है they are telling you कि yes, it's a new beginning for you, it's a new opportunity for you and you have to grab it. Okay, आपको वो अपॉर्चुनिटी ले लेनी है। ओके, सो angel numbers के हर जगह अलग अलग मतलब है, सब जगह एक ही मतलब मत लगा के बैठिए कि एकदम बस अब दिख गया तो मैनिफेस्टेशन पूरी होने वाली है। ये करने से क्या हो रहा है कि लोग ना आधा तो टेक्निक ही छोड़ के बैठ जाते हैं कि अब तो angel numbers दिख गए अब होने लगेगा, या फिर कर भी रहे हैं तो स्लो हो जाते हैं, एक दो दिन का गैप देने लग जाते हैं। That is not going to work. ये angel numbers दिखे थे उस टाइम पे, आपको पता ही नहीं चला आपको करना क्या था। प्लस जब ये angel numbers दिखते हैं, जब भी भी दिखे, अपने विश को अगेन प्रेजेंट टेंस में याद करके thank you thank you thank you, grateful होइए universe के लिए, इसलिए क्योंकि मे भी हो सकता है कि आप बीच में नेगेटिव हो गए होगे, आप हो जाते हो, अपने नेगेटिव थॉट्स पे कंट्रोल नहीं हो रहा आप लोगों का, आप लोग बार बार हो जाते हो, उसी वक्त आपको universe ये साइन दिखा देंगे। आपको अगेन अपनी विश को प्रेजेंट टेंस में बोल के थैंकफुल होना है जैसे ही ये दिखे। इससे क्या होगा, आप अपने सबकॉन्शियस लेवल को रीप्रोग्राम करते रहोगे, साफ करते रहोगे उसको, फिर आप जो थॉट्स चाहिए उसको वो देते रहोगे। सो इन numbers को देख करके आप लोग प्लीज कुछ भी और मिस इंटरप्रेट मत कीजिए अपने दिमाग में कि अब ये दिख गया तो ये हो जाएगा। जब भी भी दिखा था पास्ट टेंस में, जो भी आपकी विशेष कंप्लीट नहीं हुई थी उनको लेके भी अगर आप अभी इवेल्युएट करोगे तो आपको समझ में आएगा कि वो जितनी बार दिखा था आपने क्या चेंज किया। इन numbers को दिखने का मतलब है आपको कुछ चेंज करना है, या तो चेंज करना है या तो फिर जिस राइट जिस पाथ पे आप चल रहे हो उस पर और अच्छे से डेडिकेशन के साथ चलना है। ओके, सो Just be very clear. Plus एक चीज़ और है, ट्रिपल वन दिखता है, न्यू बिगनिंग है, न्यू अपॉर्चुनिटीज है, सॉरोज पेन का खत्म होना है, ये मतलब है। ट्रिपल टू दिखता है, अलग मतलब है। ट्रिपल टू का मतलब होता है you need to be a little diplomatic when you are speaking to someone else. See if you are healing your love relationship, आप अपने लव रिलेशनशिप को हील करने में लगे हो और आपको अचानक से ट्रिपल वन दिख रहा है, दैट मीन्स पॉजिटिव थॉट है, न्यू अपॉर्चुनिटी है, आप सही टेक्निक अप्लाई कर रहे हो, लगे रहो। ओके, ट्रिपल टू अगर अचानक से किसी वक्त दिख रहा है, उस समय ये इंडिकेशन होता है कि अब आप अगर अपने पार्टनर से कम्युनिकेशन में लगे हुए हो तो अब थोड़ा सा अपने आप को डिप्लोमेटिक होकर के आपको बातचीत करनी है। मतलब ये ज़रूरी नहीं होता कि एकदम से आप अपफ्रंट अपनी बातें रख दें, जो मुझे चाहिए वही आपको करना है और वो लड़ाई झगड़ा। कभी-कभी हमें कुछ बातें जो हमारे पार्टनर को अच्छी लगती है उसके अकॉर्डिंग भी करनी होती है। पार्टनर हो सकते हैं या फिर नॉर्मल लाइफ में भी कभी-कभी हम जब फैमिली में रह रहे होते हैं तो अपनी फैमिली में जो दूसरे मेंबर को पसंद है उसके अकॉर्डिंग भी बातें करनी होती हैं, उसके भी हाँ में हाँ कभी मिलानी पड़ती है। And life is all about this. हमेशा हम एकदम से अफ्रंट होके अपनी बात रख दें, जो मुझे सही है वही मैं बोलूं, ऐसा नहीं हो सकता। ट्रिपल टू का मतलब is always that you correct yourself, be little cool, calm. Okay, आप अपनी जो भी बात रख रहे हैं थोड़ा सा अपने आप को अब आपको शांत करने की ज़रूरत है। ट्रिपल टू दिखने का यही मतलब होता है ऑलवेज। बाकी सारे नंबर्स तो स्टिल है कि हाँ न्यू बिगनिंग है, ओके, आप राइट पाथ पे हैं, एंजल्स आपके साथ हैं, ट्रिपल थ्री दिख रहा है, ट्रिपल फोर दिख रहा है, ट्रिपल फाइव दिख रहा है, ट्रिपल नाइन दिख रहा है, आप बहुत पास हैं, ऑलमोस्ट मैनिफेस्ट करने वाले हैं। ओके, इस तरह के साइंस हैं, हर नंबर का अलग अलग डिनोशन है, but always be very, I would say बहुत अलर्ट हो जाइएगा जब ट्रिपल टू दिखता है। ट्रिपल टू दिखता है जो भी रिलेशनशिप हीलिंग में लगे हैं उनको एंजल्स और यूनिवर्स का इंडिकेशन है कि अब आपको अपने व्यवहार में, अपनी बातचीत में अपने पार्टनर के साथ थोड़ा सा कूल एंड काम रहना है। एकदम से अपनी अपनी फीलिंग्स को जैसे कि तैसे नहीं बता देना है और एकदम जो हम सोचते हैं ना कि बस आ, मेरा पार्टनर है तो बस मैं जो चाह रही हूँ वही बोलता रहे और सुनता रहे। थोड़ा ट्रिपल टू जब भी दिखे अपने आप को तुरंत उस टाइम पे करेक्ट कर लीजिए, थोड़ा सा मॉडिफाई करके थोड़ा कूल डाउन होके काम होके चलिए। चीज़ें बनानी हैं, बिगाड़नी नहीं है। ओके, बहुत से लोग आ, मैंने देखा है कि कॉल्स मैनिफेस्ट हो जा रहे हैं, कई महीनों से बातें नहीं थी, कॉल्स मैनिफेस्ट हो गए, उसके बाद मुझे लिखते हैं कि बातें तो हुई मैम, मैंने खुद लड़ाई कर लिया, मैंने ये बोल दिया वो बोल दिया। What are you guys doing, I don't understand. इतने सारे टेक्निक्स लगा के आप लोग एक कॉल मैनिफेस्ट करने में कितनी मेहनत लग जाती है आप लोगों को। मेडिटेशन करो, टेक्निक्स करो, और फिर जब कॉल आ जाता है तो आप लोग इतने एक्साइटेड हो जाते हो कि बनाने के बजाय बिगाड़ रहे हो। This is not going to work. ये सारे जितने भी angel numbers दिख रहे हैं इनको देख करके आप लोग हर साइन का मतलब समझो, अपने आप को थोड़ा कूल एंड काम रखो। Relationships always need patience, okay, try to understand this. बहुत पेशेंस, बहुत प्यार की ज़रूरत होती है। प्यार को प्यार से ही जीता जा सकता है। अग्रेसिव होकर के, डेस्परेट होकर के और ईगो रख के अगर आप लव रिलेशनशिप हील करने में लगे हो, I don't know where you guys are going to land then, okay. और किसी चीज़ में अगर ये डेस्परेशन लगाओगे, जॉब है, ये है, वो है, तो चलो जॉब्स में समझ में आता है, आप एक कंपनी नहीं है, दस कंपनीज में आप फॉर्म सबमिट करोगे और जगह आप जाकर के इंटरव्यूज़ दोगे, कहीं ना कहीं सिलेक्शन होगा। ये लव रिलेशनशिप है, ओके, ये रिलेशनशिप है। किसी भी रिश्ते को संभालने में प्यार के अलावा दूसरी कोई चीज़ काम नहीं करती है। सिर्फ और सिर्फ प्यार, पेशेंस, दो पी को अपनी लाइफ में रख लो, प्यार और पेशेंस, तब जाके आप लोग रिलेशनशिप को हील कर पाओगे। और ये बच्चों जैसी हरकतें करना बंद करो कि बस उधर से फ़ोन आया, उन्होंने ऐसे बोला, मैंने लड़ाई कर ली। लड़ाई मत करो, ठीक है, चीज़ें हैं, समझाओ एक दूसरे को, डिस्कस करो, वर्कआउट करो, टेक्निक करो, ट्रस्ट ऑन यूनिवर्स, अपनी अपनी थॉट्स भेजो, थॉट्स रियलिटी बनते हैं ऑलवेज। इसको गांठ बांध लो कि थॉट्स ही रियलिटी बनते हैं। आप लोग लिखते लिखने लग जाते हो मैम ये टेक्निक होगा कि नहीं होगा। अगर हम बता रहे हैं कोई टेक्निक तो ऑब्वियसली पूरे श्योरिटी के साथ बता रहे हैं कि होगा। आपने स्टार्टिंग में ही डाउट लगा दिया कमेंट में लिख करके कि ये होगा, ये वर्क करेगा, मुझे मिल जाएगा, I don't know. तो please be positive and angel numbers जब भी दिखते हैं correct yourself, keep saying thank you, अपने विशेस को बोलिए प्रेजेंट टेंस में और thank you thank you thank you बोलिए, and just be happy. Thank you so much.